दोस्तों आज की वीडियो है portable sprinkler system के ऊपर। आज की वीडियो में हम आपको शुरू से लेके आखिर तक portable sprinkler system में यूज होने वाले सारे पार्ट्स के बारे में पूरी जानकारी देंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आप बड़ी आसानी से portable sprinkler को फिट कर सकते हैं। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपका अपना दोस्त Prabhpreet Singh. आप सभी का स्वागत है Micro Irrigation YouTube channel में। आपको पता ही है हम अपने इस चैनल के ऊपर Micro Irrigation system से जुड़ी हुई हर तरह की जानकारी देने की आपको कोशिश करते हैं। आपको हर तरह के सिस्टम को फिट कैसे किया जाए इसकी पूरी जानकारी दे रहे हैं। आज इसी लड़ी में हम लोग आपको बताएंगे portable sprinkler system के बारे में। या फिर दोस्तों आप देख रहे हैं ये portable sprinkler है, तो इस वीडियो में आपको इसको कंप्लीट बताऊंगा कि portable sprinkler system को फिट कैसे किया जाता है, portable sprinkler system में फिट करते समय क्या स्पेसिंग रखनी है, कौन सी पाइप का साइज आपने इस्तेमाल करना है, एक लेंथ में कितने स्प्रिंकलर्स का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं इसकी आपको कंप्लीट जानकारी दूंगा। दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा कि जो मैं वीडियोस बना रहा हूं आप लोगों को अच्छी लग रही होंगी। अगर अच्छी लगती है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर किया कीजिए। इससे क्या होता है कि हमें पता लग जाता है कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लग रही है और फिर हम लोग और भी ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट होते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत आ जाए। चलिए आइए बिना कोई समय खराब किए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा सामान है। ये वाले हमारे स्प्रिंकलर्स हो गए, ये हमारा पीछे जो लगेगा ये एंड कैप हो गया, ये टी हो गई, यहाँ से मैंने पाइपों को दो तरफ लेके जाना, वहां पे टी का इस्तेमाल करेंगे। और ये हमारी दोस्तों HDP की पाइप हो गई 3 इंची की। ये पाइप क्लम्प वाली पाइप होती है। अब मैं आपको दिखाता हूँ जो ये दोस्तों क्लम्प वाली पाइप होती है ये दो तरह की होती है। ये एक होती है सी टाइप और एक होता है CHNB clamp hook nut bolt. एक पाइप इस तरह की होती है जिसमें ये वाला क्लम्प लगा होता है, इसको ऐसे कर सकते हैं हम लोग जब पाइप को फिट करना है। और दूसरा जो दोस्तों इसका अपग्रेड वर्जन है वो ये है, इसको कहते हैं सी टाइप क्लम्प। इसको सिर्फ आपने ऐसे ही करना है जब भी पाइप को कनेक्ट करना है। तो ये मेरे हिसाब से बहुत ही शानदार है इस समय, क्योंकि इस वाली पाइप को सिर्फ ऐसे ही क्लम्प को करना है। और इस वाले क्लम्प को थोड़ा सा ये है कि कई बार इसका नट नुट गिर जाता है या इसका कोई स्प्रिंग गिर जाता है तो थोड़ी हमें मुश्किल आती है, जबकि ये परमानेंट फिक्स ही रहता है। चलिए आइए अब मैं आपको इसको दिखाता हूँ कि फिट कैसे करना है और पाइपों के बीच में दूरी कितनी रखनी है, एक sprinkler का डिस्चार्ज कितना कितना होता है, इसके बारे में अब आगे बात करते हैं। तो दोस्तों ये है सबमर्सिबल पंप। सबमर्सिबल पंप के आगे सबसे पहले आपने PCN लगाना है। इस PCN को पंप कनेक्टेड निप्पल भी कहते हैं। ये PCN pump के आगे लगाने के बाद फिर आपने जो HDP की पाइप्स होंगी उसके बाद HDP pipe को कनेक्ट कर देना है, जैसा कि अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये दोस्तों हर पाइप के आगे एक क्लम्प लगा होता है। इसी तरह से आपने एक से एक पाइप को दूसरी पाइप में इंस्टॉल कर देना है। जहां पे दोस्तों आपने टी डालनी होगी, तीसरी तरफ पानी लेके जाना है, तो वहां पे आप ये टी को डाल लें और एक कनेक्शन हम लोग तीसरी तरफ कर सकते हैं। जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों ये पाइप बहुत ही लाइट वेट होती हैं। एक आदमी दो पाइप उठा के आराम से मूव कर सकता है, क्योंकि पाइपों का वजन बड़ा कम है पर पाइप्स की स्ट्रेंथ बहुत होती है। इस तरह से दोस्तों आपने पाइप को एक पाइप को दूसरी पाइप में कनेक्ट कर देना है। इन पाइपों के अंदर एक गैसकट लगी होती है। जब हम लोग पंप को ऑन करते हैं, पानी आता है, तो ये गैसकट अंदर से फूल जाती है और वहां से किसी भी तरह की लीकेज नहीं होती है।
अब दोस्तों ये है हमारे sprinkler, ये ब्रास के sprinkler होते हैं, इनमें फुट बटन बना होता है। फुट बटन से ये होता है कि sprinkler गिरते नहीं है, आसानी से खड़े रहते हैं। अब आप देख सकते हैं इन फुट बटन में भी सी क्लैंप लगा होता है, तो आराम से आप इन पाइप में इन स्प्रिंकलर्स को फिट कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं दोस्तों हमने हर दो पाइप के बाद एक sprinkler लगाना है, क्योंकि जो हमारे sprinkler का रेडियस है वो 10 से 12 मीटर होता है। अब देख रहे हैं कि ये हमने पाइप को लेआउट कर लिया है, ये हमने आगे स्प्रिंकलर्स को इंस्टॉल कर दिया। अब दोस्तों लास्ट में ये एंड कैप लगाना है, जहाँ पे हमने पानी को बंद करना है, लास्ट में एंड कैप लगा दें। ये है दोस्तों दूसरी पाइप जो मैंने अभी आपको बताया था, जो हुक नट बोल्ट वाला क्लम्प होता है, तो लगाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। दोस्तों कन्वर्टर, ये जो अपने फी क्लैंप होता है और क्लम्प दूसरा होता है, उनको आपस में अगर आपके पास दोनों तरह की पाइपें हैं तो इस कन्वर्टर से आप इस्तेमाल करके इन वाली पाइपों को फी क्लैंप वाली पाइपों के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। अभी दोस्तों आप देख सकते हैं बड़ा ही शानदार तरीके से स्प्रिंकलर्स चल रहे हैं। एक sprinkler से दूसरे sprinkler की दूरी 12 मीटर है, क्योंकि हमने दो पाइपों के बाद एक sprinkler को लगाया था। अब दोस्तों जो sprinkler का डिस्चार्ज आ रहा है वो आ रहा है 2000 लीटर प्रति घंटा। ये आपने ध्यान रखना है, जो ब्रास वाले sprinkler होते हैं इनका डिस्चार्ज 1500 से लेके 2000 लीटर प्रति घंटा होता है। अगर आपकी मोटर के ऊपर प्रेशर 2 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इन sprinkler का डिस्चार्ज 2000 लीटर प्रति घंटा आ जाएगा। जो दोस्तों हमारे दूसरे sprinkler होते हैं mini sprinkler, उनका डिस्चार्ज 500 लीटर होता है। तो इन स्प्रिंकलर्स का डिस्चार्ज mini sprinkler से 4 गुना ज्यादा होता है। और जैसे अभी हमने यहाँ पे इरिगेशन कर ली तो यहाँ पे इरिगेशन करने के बाद पाइपों को उठा के दूसरी तरफ लेके जा सकते हैं। दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो दूसरे किसान भाइयों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करना, और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।